नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पीएफ मेंबर्स को आने वाली एक परेशानी के बारे में। जैसा कि आपने थंबनेल पर देख ही लिया है, तो कुछ पीएफ मेंबर्स के साथ में ये परेशानी आती है कि उनके pf account में कुछ जानकारियां गलत है जिसे वो सही करवाना चाहते हैं, लेकिन पीएफ मेंबर जिस कंपनी में जॉब करते थे वो कंपनी बंद हो चुकी है, employer अवेलेबल नहीं है। तो ऐसे में पीएफ मेंबर्स का सवाल ये आता है कि उनकी कंपनी तो बंद हो चुकी है तो उनके pf account में करेक्शन कैसे होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि कंपनी बंद होने के बाद में हम अपने pf account में करेक्शन कैसे करवा सकते हैं। अगर आपके भी pf account में कोई जानकारी गलत है जिसे आप सही करवाना चाहते हैं, लेकिन आप जिस कंपनी में जॉब करते थे वो कंपनी बंद हो चुकी है, तो इस वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि Epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, इस वीडियो को मैं दो पार्ट में बनाऊंगा जिससे कि मैं आपको अपनी बात आसानी से समझा पाऊँ। तो वीडियो के इस पार्ट में मैं आपको बिना employer के वो जानकारियाँ सही करना बताऊंगा जो जानकारियाँ pf account में ऑनलाइन सही की जा सकती है, जैसे कि नाम, gender और date of birth. pf account में नाम, gender और date of birth को हम ऑनलाइन सही कर सकते हैं। तो pf account में नाम, gender और date of birth को ऑनलाइन सही करने की प्रोसेस क्या है उसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने कंप्लीट video बना दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो पहले तो हम ये बात कर लेते हैं कि pf account में नाम, gender और date of birth को ऑनलाइन सही करवाने के लिए employer की जरूरत कब होती है और क्यों होती है। तो दोस्तों, अगर आपको pf account में आपका नाम सही करवाना है, gender सही करवाना है या फिर date of birth सही करवाना है, तो जाहिर सी बात है आप इन जानकारियों को ऑनलाइन सही करवाएंगे, लेकिन आपका employer अवेलेबल नहीं है, यानी कि जिस कंपनी में आप जॉब करते थे वो कंपनी बंद हो चुकी है, तो ऐसे में आपके pf account में ये जानकारियाँ सही नहीं हो पाएगी। क्योंकि इन जानकारियों को सही करवाने के लिए आपको आपके employer का अप्रूवल लगेगा, लेकिन आप जिस कंपनी में जॉब करते थे वो कंपनी बंद हो चुकी है और आपका employer अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे में आपका employer इन जानकारियों को अप्रूव नहीं कर पाएगा। तो आपके pf account में जो जानकारी आप सही करवाना चाहते हैं, जैसे कि नाम, gender और date of birth, ये जानकारियाँ सही नहीं हो पाएगी। तो अब आप समझ चुके होंगे कि employer की जरूरत अप्रूवल लेने के लिए पड़ती है, यानी कि बिना employer के अप्रूवल के हम कोई भी जानकारी pf account में ऑनलाइन सही नहीं करवा सकते। तो यहाँ पर एक सवाल आता है कि पीएफ मेंबर जिस कंपनी में जॉब करता था, अगर वो कंपनी बंद हो जाए तो क्या हम pf account में कोई भी जानकारी सही नहीं करवा सकते? तो ऐसा नहीं है दोस्तों, जैसे कि हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है वैसे ही इस प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन है। तो अब बात करते हैं इसके सॉल्यूशन के बारे में। तो अब आप अपने pf account में नाम, gender और date of birth को ऑनलाइन तो सही नहीं करवा सकते क्योंकि आपकी कंपनी बंद हो चुकी है, आपका employer अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे में आपको इन जानकारियों को ऑफलाइन सही करवाना होगा। और pf account में ऑफलाइन करेक्शन करवाने के लिए आपको जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म भरना होगा। जी हाँ दोस्तों, pf account में ऑफलाइन करेक्शन करवाने के लिए आपको जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म की जरूरत पड़ेगी। अब जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के जरिए pf account में नाम, gender और date of birth कैसे सही करवाते हैं, इसके लिए मैंने कंप्लीट video बना दिया है। उस video का लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। लेकिन अब जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के साथ में भी एक परेशानी है कि इस फॉर्म पर पीएफ मेंबर्स के साइन होते हैं और employer के भी सील साइन होते हैं। तो अब बात वापस वहीं पर आ जाती है कि कंपनी तो बंद हो चुकी है और employer भी अवेलेबल नहीं है, तो इस फॉर्म पर employer के सील साइन कैसे होंगे। तो चिंता मत कीजिए, मैंने आपको कहा था कि मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा, तो मैं आपको पूरा सॉल्यूशन इस video में बताऊंगा। तो जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर अगर employer के सील साइन नहीं होते हैं तो इसके कई सारे ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है। अगर आप उन ऑप्शन को जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैंने कंप्लीट video बना दिया है, उस video का लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। लेकिन इस video में भी मैं आपको थोड़ा कुछ बता देता हूं इन ऑप्शन के बारे में। तो जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर employer के सील साइन की जगह पर आप बैंक मैनेजर और गजेटेड ऑफिसर के भी सील साइन करवा सकते हैं। अब जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर बैंक मैनेजर के सील साइन कैसे होंगे और गजेटेड ऑफिसर कौन-कौन होते हैं, उनके सील साइन कैसे करवा सकते हैं, इसके बारे में भी मैंने उस video में बताया है, जिस video का लिंक आपको आई बटन पर मिल चुका है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस video के जरिए उन पीएफ मेंबर्स के pf account में भी आसानी से करेक्शन हो जाएगा जिन पीएफ मेंबर्स का employer अवेलेबल नहीं है। video आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, channel पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि Epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।